मुख्यमंत्री सुखु आज अचानक ही राजपफन पहुँच गए थे और राजपाल शिप्रताप शुकल से इन्होंने बाचित भी की है हलाकि मुख्यमंत्री का कहना था कि ये एक शिष्टाचार बेंड थी चार महीने से ये क्योंकि राजपाल से नहीं मिले थे इसलिए आज इन्होंने सोचा कि क्योंना मिलना हो जाए और साथी साथ राजपाल नराज चर रहे थे दो से तीन बातों को लेकर तो उनकी नराजपी भी दूर की गई है पहली बात तो ये थी कि योगा डे पर सरकारी कारेक्रमा योजित किया गया रिज पर और उस वक्त वहां मेयर भी उपस्तित नहीं थे जिस बात से नाराजपी राजपाल श्री प्रताब शुकर ने जताई थी और यहां मुख्या मंतुरी ने हवाला ये दिया है मीडिया से बाच्चित करते हुए कि ये कम्यून्यूकेशन गैप हो गया था आने वाले समय में इन बातों का पूरा ध्यान रखा जाएगा दूसरे बात कुलपती न्यूक्ती पर भी विवाद हो गया है पिछले कल ही राजपाल ने एक प्रेस कॉन्फरेंस बुलाई थी जिसमें बकाइदा ये कहा कि जो फाइल मंजूरी के लिए उनके पास आई थी कुलपती की न्यूक्ती को लेकर जो फाइल आई थी उसे मंजूरी दे दी गई है और फाइल वापिस से भी सरकार को भेज दी गई है तीन से चार महीने पहले ही लेकिन कृशी मंतरी चंदर कुमार को इस बात की जानकारी नहीं थी वो बार-बार पहले मीडिया को ये बयान दे रहे थे कि न्यूक्ती का बिल पत्र अभी भी राज़ेपाल के पास ही है और मामला वहीं लटका हुआ है इसलिए देरी हो रही है तो इस बात पर राज़ेपाल शिप्रताप शुकल ने पिछले कर नाराजगी जताई जिसके बाद आज मुख्या मंतरी सुखून से मिलने गए थे और मुख्या मंतरी ने खुद भी इस बात को लेकर दावा किया है कि चार महीने पहले ही ये फाइल सरकार को वापिस लोटा दी गई है राज़भवन से और ये वीधी सचीव के पास है लेकिन कृशी मंतरी को इसकी जानकारी नहीं थी आने वाले समय में इस विश्य को किया गया तो एक बात उन्होंने सपर्श कर दी है कि व्यक्ति किसी भी पार्टी से सम्मंदित क्यों नहीं हो लेकिन गलती को स्विकार नहीं किया जाएगा इस तरह की वारदातों को सरकार स्विकार नहीं करेगी और जो भी इसमें गुनेगार पाया जाता है पुलिस किया गया अब उनसे भी इस पूरे मामले में पूछताश होने वाली है जो बिलासपुर कोट के बाहर गोली कांट हुआ था उसका मास्टर माइंड जरा दरसल यहां पुरंजन ठाकुर को माना जा रहा है जो कि पुर विधायक बंबर ठाकुर के बेटे हैं और बंबर यानि कि कॉंग्रिस पार्टी से संबंदित वो नेता है इसलिए मुख्या मंत्री सुखु ने बार-बार ये चीज आज कही है और इस पर फोकस किया है कि कि किसी भी पार्टी से संबंदित कोई भी नेता क्यों न हो अगर वो गलत करेगा तो उचित कारवाई उस पर होगी इस तरह की वारदातों को सरकार नहीं सहने वाली है आज एक हीस और नौ बीडियो की ट्रांसफर्स भी हुई है और बारीकी से ये कौन-कौन है इनका नाम जानने के लिए अप अगले कल दिवेह माचल का नियूस पेपर पढ़ सकते हैं अब सबसे एहम खबर पर आना चाहे गया है 105 क्रोड रुपै का खर्चा इसमें हो जाएगा इलेक्रिक बसिस को लेकर स्टेट्मेंट पहले बार-बार सामने आ रही थी और इसी बात पर काफी वजन भी दिया जा रहा था कि अब तो इलेक्रिक बसिस की खरीद होगी लेकिन यहां 200 नई डिजल बसिस खरीदी ज जरूरी है अभी पुरानी बसिस की हाला ठीक नहीं है जिस वज़ा से 200 नई डिजल बसिस खरीदी जाएंगी और 50 टैंपो ट्रेवलर भी खरीदे जा रहे हैं यानिकि यह कुल मिलाकर 300 की नई संख्या HRTC के बेडे में शामिल होने वाली है इसके अलावा 24 नई वॉल्वो भी अभी नई खरीद के साथ ही शुरू कर दी जाएंगी जो अभी 200 नई डिजल बसिस खरीदी जा रही है इसके साथ ही 25 नई वॉल्वो बसिस की भी शुरू आत होने वाली है अलाकि कितना जादा समय अभी खरीदारी में लग जाता है यह देखना काफी जादा रोचक रह रहा है विद्यूत 40 बसों को खरीदने हेतु निविदाएं आमंतृत कर ली गई है और यह 15 जून 2014 से आमंतृत की गई है कैशलेस सुविधा क्यूंकि अब HRTC बसिस में शुरू की जा रही है तो ऐसे परिचालक जो की जादा से जादा प्रोचसाहित है इस योजना के लिए और कैशलेस सुविधा का जो इस्तेमाल भी कर रहे हैं या लोगों को कैशलेस सुविधा दे रहे हैं उन्हें समानित किया जाएगा ये योजना भी हम नई शुरू हुई है और ये 31-12-2024 तक योजना लागू रहने वाली है यानि कि इस साल के आखरी महीने तक ये योजना लागू रहेगी इसमें 3-3 परिचालकों को समानित किया जाएगा जो सबसे जादा कैशलेस सुविधा का लाब पैसेंजर्स को देने वाले हैं और ये शुरूआत इसी महीने से होने जा रही है नीगम द्वारा नीगम कर्मियों को दिनांक 18-1-2024 के बाद वो बली 55 लाख रुपैस चित्सा प्रतिपूर्ती का भुगतान भी किया जाएगा medical reimbursement करमचारी और पैंशनर्स दोनों ही इसकी मांग उठा रहे थे इसका भुगतान हो जाएगा और इसमें राशी भी दी गई है तक्रिवन 55 लाख रुपैस के करीब ये अदाईगी होने वाली है उन रियक्टर भरती में भी क्यूंकि अब देखें बहुत कम प्रक्रिया बाकी रहे गई है पूरा करने के लिए तो ऐसे में जल से जल इस लंबित भरती को भी निप्टाया जाएगा अपनी अपनी न्युक्तियों को लेकर इसमें दर असल अभ्यवती इंतिजार कर रहे हैं रिसोर्स मॉबिलाइजेशन कमेटी भी HRTC के लिए बनाई गई है क्योंकि 1300 से 1400 क्रोड के घाटे के बीच अभी HRTC चल रही है इससे कैसे उभ्रा जा सकता है इसके लिए कमेटी बनाई गई है जो अपनी रिपोर्ट अगली BOD की बैठक में पेश करने वाली है बद्धी फते